हेलो दोस्तों, वेरी गुड आफ्टरनून। स्वागत है सबका इन्फो बेयर चैनल में फिर से एक बार। दोस्तों आज है 8 अक्टूबर और लगभग एक बज चुके हैं। बात कर रहे हैं विप्रो की। एक टाइम पे बहुत बड़ा मल्टीबैगर बन चुका है शेयर और उन्होंने अभी बात की हुई है शेयर्स बायबैक की। इस सीजन का IT company से तीसरा बायबैक है दोस्तों। पहले मेजेस्को ने अनाउंस किया था, उसके बाद में हाल ही में दो दिन में टीसीएस ने बायबैक अनाउंस किया है और अभी विप्रो की तरफ से भी बायबैक की न्यूज आ रही है। न्यूज फिलहाल हवा में है, कोई रजिस्टर्ड न्यूज नहीं है अभी तक, एक्सचेंजेस को कंफर्म नहीं किया गया है, अभी कुछ बहुत सारी चीजें होनी बाकी हैं, उसके बारे में बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे किस तरह से ये बायबैक कंपनी ने क्यों अनाउंस किया, क्या रिजल्ट्स थे और साथ ही साथ में आपको क्या करना चाहिए इस बायबैक को लेकर के, क्योंकि कंपनी बहुत अच्छी है, बहुत बढ़िया रिटर्न्स ऑलरेडी दे चुकी है और अभी भी बहुत बढ़िया मौका बना रहा है, बना रही है कंपनी। तो आपको क्या करना है, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक और पूरे चीजों को समझिएगा, पूरे बातों को समझिएगा और उसके बाद में अगर कोई डिसीजन लेना चाहते हो आप तो बिल्कुल आप अपने डिसीजन ले सकते हो। लेकिन अगर वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। आपके लाइक से दूसरों को अच्छा लगता है वीडियो देखना और हमें अच्छा लगता है आपके लाइक्स को देखना। तो शुरू करते हैं दोस्तों विप्रो के बारे में थोड़ी सी बातचीत, जानेंगे पूरी बात। देखिए दोस्तों, विप्रो का Q1 का रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन था और उस रिजल्ट को लेकर के शेयर ने 15% का जंप हमें देखने को मिला था। और विप्रो जैसी कंपनी जब भी कोई बेटर रिजल्ट लाती है और ऐसे सिचुएशन में जहां पर सारी कंपनियां लॉसेस रजिस्टर कर रही हो, हल्की रिकवरी रजिस्टर कर रही हो, वहां पे धमाकेदार रिटर्न लेकर के आना बहुत ही बढ़िया बात कही जाएगी। और उसी को बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला है मार्केट से भी, इन्वेस्टर से भी। इन्होंने लगभग 15% का ग्रोथ शेयर वैल्यू में दिखाया गया था। और ऐसी कंपनी दोस्तों बहुत ही कम देखने को मिलती है। विप्रो ने एक बार अपने आप को खुद को मल्टी बैगर प्रूफ भी कर दिया है। शेयर देखिए यहाँ पे जब बायबैक अनाउंस हुआ था, आज सुबह की बात कर रहा हूं मैं, बीएसई पे 20 साल का हाईएस्ट रिकॉर्ड जो है वो रजिस्टर किया था कंपनी ने। लगभग 5% का ग्रोथ आज सुबह भी दिखाया था, 353 तक शेयर जो है वो हिट कर चुका था। और बेहतरीन यहाँ पे 20 साल का हाई, आप सोचिएगा शेयर अभी जिस लेवल पे ट्रेड कर रहा है वो 20 साल का हाई है, तो कहीं ना कहीं पे यहाँ पे कंपनी की तरफ से बायबैक करना कितनी बड़ी बात मानी जाएगी। और यहाँ पे कुछ छुपी हुई चीजें, संकेत कुछ इस तरह से है दोस्तों।
आने वाले टाइम में शेयर में बहुत बड़ी रैली या ग्रोथ आप जिसे कहते हो वो देखने को मिल सकता है। इसी के रीजन से कंपनी कहीं ना कहीं बायबैक करने की कोशिश हमेशा करती है और ये सिस्टम या फिर ये प्लान अच्छी तरह से समझ में आता है अगर आप सुपर मार्केट यानी जो एवेन्यू सुपर मार्ट है जिसे हम डीमार्ट कहते हैं, उनकी स्ट्रैटेजी को अगर आप देखोगे तो ये चीज हमें समझ में आती है। शेयर बेहतरीन रेट पे आप खरीदो जब आपको लगे कि शेयर आगे चल के बहुत ही बड़ा रिटर्न्स दे सकते हैं, ऐसे टाइम पे कंपनी बिल्कुल शेयर्स खरीदती है और अच्छे रिटर्न्स पे वापस से बेच करके लोगों को ऑफर किया जाता है। ये टाइम है बहुत शांत दिमाग से सोचने का, विप्रो से लेकर के टीसीएस तक, क्योंकि बेहतरीन कंपनी, बेहतरीन रिटर्न्स, ऑलरेडी मल्टीबैगर और आने वाले टाइम में शायद फिर से एक बार क्या ये मल्टीबैगर बन सकती है, सोचिएगा और बाद में डिसीजन लीजिएगा। तब तक आगे चलते हैं, बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। विप्रो देखिए, जैसे मैंने कहा कि तीसरी बड़ी कंपनी है टीसीएस के बाद, मेजस्को के बाद, जो अपना बायबैक अनाउंस कर चुकी है। और साथ ही साथ में टीसीएस को अगर आप देखोगे तो लोगों 16,000 करोड़ का बायबैक यानी 3,000 पर इक्विटी शेयर कंपनी देकर के बायबैक कर रही है। किसको बेचना है किसको नहीं बेचना है इंडिविजुअल डिसीजन होता है, बट कंपनी की तरफ से बायबैक के लिए सेल बहुत कम है, लोग बेचना नहीं चाहते हैं टीसीएस का शेयर। और यही मेरे ख्याल से विप्रो में भी यही चीज देखने को मिल सकती है, क्योंकि हर कोई चाहता है कि कंपनी को जितना मुनाफा मिले उतना मुनाफा अगर हमें मिले तो क्या बुरी बात है। बात को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों। देखिएगा विप्रो का क्वार्टर वन की प्रॉफिट की बात करते हैं तो लगभग 0.75% से ग्रोथ है, जबकि अमाउंट में करेंगे तो तीन हजार पचानवे, और अगर इसी को पिछले साल के अमाउंट से कंपेयर करेंगे तो वो था 3072 करोड़ का, तो 0.75 का हल्का सा ग्रोथ देखने को मिला है। साथ ही में जैसे मैंने कहा कि मेजर आईटी कंपनीज है तो ईयर ऑन ईयर 0.11% का ग्रोथ और 2.7 का हायर ग्रोथ क्वार्टर के हिसाब से कंपेयर करेंगे तो दिखाई देता है। अब यहां जैसे मैंने कहा कि दोस्तों बायबैक का प्रपोजल है और ये 13 अक्टूबर को बोर्ड मीटिंग होगी, बोर्ड मीटिंग इसे कंसिडर कर दिया जाएगा। मेरे ख्याल से बहुत जल्द इसको अप्रूवल मिल भी जाएगा और जैसे ही अप्रूवल मिलेगा ये इमीडिएट बेसिस पे जो है वो एक्सचेंजेस को कम्युनिकेट कर दिया जाएगा और कम्युनिकेट करने के बाद ये ऑफिशियली बायबैक जो है वो डिक्लेयर कहा जाएगा। अब ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए, देखिए दोस्तों दो चीजें होती है जब भी कंपनी बायबैक अनाउंस करती है। बायबैक का मतलब होता है कंपनी शेयर्स को खुद बाय करेगी।
और कोई भी कंपनी शेयर्स को कब बाय करेगी? जब उन्हें लगता है कि शेयर्स की वैल्यू बढ़ सकती है। बहुत ही कॉमन चीज है, हम लोग भी वही चीजें देखकर शेयर्स खरीदते हैं। और आप भी इस शेयर को होल्ड करके जब रखेंगे तब जब आपको लगेगा कि शेयर्स बढ़ेगा, गिरने वाला होगा, तो डेफिनेटली आप इसे बेच करके निकलना पसंद करोगे। कंपनी चाहती है कम में बाय करे और आने वाला जो बढ़िया रिटर्न है, जो बढ़िया ग्रोथ है, उसका बेनिफिट कंपनी को मिले, ना कि शेयर होल्डर्स को। तो शेयर होल्डर भी अगर स्मार्ट है तो बिल्कुल बेनिफिट खुद लेना चाहेंगे। बायबैक कोई जबरदस्ती नहीं है, आप जो है वॉलेंटरली जो है इसे बेच सकते हो, बेचना नहीं चाहते हो तो आप अपने शेयर को होल्ड कर सकते हो और प्रॉफिट खुद इंजॉय कर सकते हो। और दोस्तों ये था मेरा वीडियो, लेकिन कोई भी डिसीजन लेने से पहले आप अपने कंसल्टेंट से एक बारी बात जरूर कीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं पे बातें उनसे, आपसे, मुझसे छूट सकती है। तो बेहतर आप जिस पे भरोसा करते हो उससे एक बारी बात करना बहुत जरूरी होता है। वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो मेरे चैनल को Subscribe कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे करके रखा हुआ है। साथ ही साथ में आप हमारा जो न्यूज पोर्टल है बेयर न्यूज डॉट इन, उस पर भी जाकर के विजिट कर सकते हो। बेहतरीन पोर्टल, काफी सारी चीजें ऑनलाइन कैलकुलेटर्स के साथ, आने वाले आईपीओस की लिस्ट, डिविडेंड कैलकुलेटर्स के साथ में, और दोस्तों न्यूज और आर्टिकल से भरा हुआ वेबसाइट है। एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। अच्छा लगे तो जुड़े रहिएगा इन्फो बेयर के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।